जै हो जै हो शंकरा आदी देव शंकरा तेरे जाप के बिना चले ये सांस किस तरह मेरा कर्ब तू ही जान क्या बुरा है क्या भरा तेरे रास्ते पे मैं तो आख मूंद के चला तेरे नाम की जोत ने सारा हड लिया तमस मेरा बैकुंट पूर यानि की बैकट पूर इस मंदिर की सबसे खास बात यह है न यहां शिवलिंग रूप में जो भगवान शेव हैं उनके साथ माता पारवती जी भी विराजमान है इतना ही नहीं पूरे शिवलिंग पे 108 छोटे छोटे शिवलिंग भी बने हुए है और ऐसा माना जाता है की बैकट पूर यानि की बैकुंट थाम जैसा शिवलिंग पूरी दुनिया में कहीं और नहीं और सबसे बड़ी बाद की अपनी राजधानी पटना से बस 22 किलोमेटर के अंदर है करने पूरे हिंजुस्तान में ऐसा सिवलिंग नहीं है बारह सव महादे के सब्स द्वादस लिंग है सब्स एहां राम भगमान आके पूजा किये हैं इजू हजार की तीन हजार वर्थ पहले है फूरे एसिया में ऐसा महादर जी मुहिये गवडी संकर माता पिता रिधी और कि बारह सव महादे के साथ द्वादस लिंग हरा हरा महादु गोव मुखी रूप में हैं आगे पिछे आगे मां हैं पिछे पिछे पिटा संकरवान मुझूद है यहां पर जो भी आता है उसका बेडा पार होता है अपके खिरपा से सब काम हो रहा है पटवार के बिना ही मेरा नाव चन रहा है अकरता नहीं मैं कुछ विया सब काम हो रहा है हाहा हाहा महादू